हेलो फ्रेंट्स और वेल्कम बाक मैं नाम है शशी और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल गैजेट फ्री और फ्रेंट्स आज का ये वीडियो है रेड्मी 6 के कैमरा रिव्यू के बारे में अगर आप इसका अन्बॉक्सिंग और ओवर्वीव वीडियो देखना चाहते हैं तो उपर दिये गया आई बटर प्लिक प्लिक कर सकते हैं तो चलिए वीडियो के शुरुबात करते हैं अगर आपने कभी शौमी ये रेड्मी का फोन यूज किया है तो आप इसके इंटरफेस से वाकिफ होंगे ये टिपिकल कस्टम रॉम है मी यूई इसका नाम है और इसमें इसका जो आपका कैमरा का मी इंटरफेस है वो काफी धर्तक सिमिलर है इसमें शॉर्ट वीडियो, फोटो, वीडियो, पोट्रेट यानि की बोके मोड, पानारोमा मोड, स्क्वायर मोड जो इंस्टाग्राम फिल्टर में यूज किया जाता है पानारोमा मोड सबसे अची बात मैनुल मोड है इस मैनुल मोड की मलद से अब वाइड बैलेंस, आयो 2.25 माइक्रो पिक्सल का है इसमें आटो फोकस टेकनोलोजी है और जो सेगेंडरी कैमरा है वो देफ्सेंसर का काम हाता है इसमें हम फूल एच्टी थाजन एटी पी 30 fps पे रिकॉर्ड कर सकते हैं इसमें HDR, पैनारोमा, मैनुल मोड और पोट्रेट जैसी फीजर अबलेबल है बात करते हैं फ्रेंट कैमरा की तो फ्रेंट कैमरा 5 मेगा पिक्सल का है यह भी 2.2 फोकस का है इसमें हम फूल एच्टी यान थाजन एटी पी 30 fps पे रिकॉर्ड कर सकते हैं और इसमें भी पोट्रेट और और आटो एटीर की फैसलिटी अबलेबल है इसमें पोटो देख सकत काफी अच्छा है तो इस बजेट में काफी अच्छा है बात करते हैं कुछ ववध़ूरेंट फोटो की जैसा कdogsल एच्या से काफी अच्छास के चैप्चर किया गया है इस फोटो में देखेए कि स्गा का कलर और जो आटो आज्टेया इपक्तमील और कलर घवाद का याज इसका एक और सेंपल देखते हम जिसमें देखते हैं स्काइ का के कलर और जो स्थाड़ की करर दोनों को कितना अच्छा कोमेंशन यूज कियागया है इस प्रशन में हम एक्सिट निहीं कर सकते हैं तो इस close-up shot देखते हैं जैसा कि bokeh effect जो create किया गया सामने वाले जो flower है उस पर अच्छा focus किया गया है और background blur किया गया है एक और sample देखते हैं जिसमें देख सेकते हैं कि dual camera को death sensing camera है वो काफी अच्छा तरीका से work कर रहा है जैसा कि यह photo मैंने मिना portrait shot के लिया है background को blow कर दिया गया है इस photo में अब देख सेकते हैं कि portrait photo अबलेबल अप्लाइ कर धिया गया है इसके कारच मेरा background blur कर दिया गया है यह मैंने rare camera से front photo लिया है इसमें sky highlight को blow कर दिया गया है लेकिन face access capture किया गया है और यह bokeh effect एस डिटक्शन तो उतना अच्छा तो नहीं है लेकिन फिर भी इस बजट के साथ ते काफी अच्छा है यह कुछ अर्टिविशल लाइस में फोटोस है यह रोम में नॉमल टूलाइट के लाइट में कीचे गई है बहुत अच्छी तो नहीं लेकिन अच्छ देखने के लिए और जो वाइस रिकॉड होगर है इंटर्नल माईक के बादए रिकॉड किया रहा है इसका वीडियो स्टेबलाज़ाशन काफी बेटर वर्क कर रहा है अभी पास में रियल मीटू जए एक्सपेक्ट किया था उससे काफी बेटर है सेम वीument स्टेबलेशन की बाता है और यह देख सकते हैं कि स्टेबलेशन कैसा वर्ण कर रहा है ? इससे पहले देख रहे ते उसमें स्टेबलेशन था इसमें स्टेबलेशन नहीं है ? इसका वॉइस भी मेगांट्स से ही रिकारडंग किया जा रहा है अगर मैं फाइनल वर्टिक्ट पोच्छू तो जिस प्राइज इंग में ये फीशर अवलेवर कर रहा है इसे मैं फोर स्टार देना चाहूंगा और अगर ओर अगर डिजाइन की बात करें तो मैं इसे 2.5 स्टार देना चाहूंगा अगर आपको यह वीडियो किसी भी काहार न से पसंद आया हो तो शेल लाइक करें शेयर करें और अगर मेरा कॉंटेंट पसंद आया है तो कि अब्सक्राइब ज़रूर इस बाइफ और नौ एंटेकर आपको